नमस्कार साथियों, मैं akash randev एक और बहुत जबरदस्त ट्रिक्स का सेशन आपके सामने लेकर हाजिर हूं। लास्ट टाइम मैंने आपके साथ डिस्कस की थी एक ट्रिक जिससे आपने महाजनपदास और उनकी कैपिटल्स को मास्टर कर लिया, और आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन इस बार एंशिएंट हिस्ट्री से नहीं, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से मैं लेकर आया हूं, और वो है important viceroys of british india. जी हां, जो governor general viceroys होते हैं उनको यहां पर हम लोग मास्टर करने वाले हैं और बहुत बढ़िया तरीके से हम लोग स्मार्ट वर्क करेंगे। हार्ड वर्क तो आप हमेशा करते ही हो, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क हम लोग यहाँ पे करने की कोशिश करेंगे। अगर ये सेशन कोई वैल्यू ऐड करते हैं आपके प्रिपरेशन में, so make sure you not only like but also share the session with your friends, क्योंकि इन 5 टू 7 मिनट्स में ही हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक आपके सामने लेकर आते हैं। चलिए शुरू करते हैं। Now the basic idea is कि जो 1900 से 1948 के बीच में हमारे वाइसरॉयज रहे, ब्रिटिश वाइसरॉयज रहे, उनको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्रोनोलॉजी के बारे में आपको आइडिया होगा वैसे, but still I will talk about that. जैसे लॉर्ड कर्जन है, फॉलोड बाय मिंटो, फिर आता है Hardinge, Chelmsford, Reading, then we have Irwin, Wellington, Linlithgow, Wavell, और लास्ट में कौन है, माउंटबेटन। तो यहां पे टोटल कितने हैं, ये 10 वाइसरॉयज हैं। अब इनकी क्रोनोलॉजी को याद करना अपने आप में एक बहुत मुश्किल टास्क माना जाता है, लेकिन अब ये अगले 5 मिनट में आपके लिए मुश्किल नहीं रहेगा, इतना मैं श्योर करता हूं। चलिए शुरू करते हैं विद अ ट्रिक। बहुत ही ये अमेजिंग ट्रिक होने वाली है, इसको ध्यान से देखिएगा। यहां पे आप देख सकते हैं honourable chief minister of UP हैं। मैं इनका एक ये यूज कर रहा हूं जस्ट टू मेक श्योर कि आपके लिए जो वाइसरॉयज वाली ट्रिक है ये बन सके। Chief minister went to high court for reading. Simple है, ये चीफ मिनिस्टर हैं, ही went to high court for reading, simple and straightforward. अब आप ध्यान से देखिएगा, चीफ मिनिस्टर सी से क्या हो गया कर्जन, एम से क्या हो गया मिंटो, एच से क्या हो गया हार्डिंग, कोर्ट से क्या हो गया चेम्सफोर्ड, और रेडिंग से क्या हो गया रेडिंग। सिंपल सी बात है। तो chief minister went to high court for reading, कितना आसान है ये। अब आप बताएं, क्या आपको लगता है कि मुश्किल चीज है? बहुत आसान है। अभी हम इसको और कंसोलिडेट करेंगे, डोंट वरी। आगे हम बढ़ते हैं। Then he went to watch Indian wrestling league for women. तो अब ये ध्यान से देखें, इंडियंस इरविन हो गया, रेसलिंग से वेलिंगटन हो गया, लीग से लिलिंथगो हो गया, वुमेन डब्ल्यू से वेवल हो गया, एम से माउंटबेटन हो गया। अब एक बार मुझे कमेंट करके बताएं कि क्या आपको इस ट्रिक में कुछ मजा आया, कुछ आपको लगा कि हाँ सही है, बहुत क्रोनोलॉजी जो है हमें सॉर्ट हो गई है। अब इसको और कंसोलिडेट करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट। अब इसको इस प्रकार से लिखते हैं, चलिए, you can all see that on the screens everyone.
अब यहाँ पे, अ, ये, अ, एक इसको बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से हम लोग देखते हैं। ये देखिएगा, सबसे पहले क्या आएगा यहाँ पे, chief minister went to high court for reading. तो ये मैं ऊपर लिख देता हूँ, इसको नीचे कर देते हैं, आई थिंक हाँ दैट्स बेटर। तो अब ध्यान दीजिएगा यहाँ, Curzon Minto, Hardinge Chelmsford Reading, Irwin Willingdon Linlithgow Wavell Mountbatten, sorted. फिर से देखिएगा इसको ध्यान से। अब यहां पे इस तरह से इसको लिख रहे हैं, chief minister went to high court for reading, then he watched Indian wrestling league for women. अब आप ये बताओ मुझे, यहां तक क्या आपको कोई ट्रबल हुई इसको सीखने में? आई एम श्योर ये क्रोनोलॉजी तो आपको क्लियर हो गई है। अब बात आती है सर कब से कब तक कौन रहा, ये भी बहुत आसान है, मैं आपको ये बताता हूं। ये देखिएगा ध्यान से, जैसे छह साल के लिए कर्जन रहा है, उसके बाद आप देखोगे पांच साल के लिए मिंटो रहा है, फिर छह साल के लिए हार्डिंग आता है, देन पांच साल के लिए चेम्सफोर्ड है, पांच साल के लिए रेडिंग है, पांच साल के लिए ही इरविन आ रहा है, पांच साल के लिए विलिंगडन आ रहा है। लेकिन लिलिंथगो थोड़े ज्यादा टाइम के लिए रहा because of world war two, तो ये थोड़े एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस थे, तो आप इसलिए देखेंगे सात साल तक रहे, सेवन ईयर्स तक रहते हैं, थर्टी सिक्स टू फोर्टी थ्री। तो कई बार क्वेश्चन आता है क्विट इंडिया मूवमेंट पे कौन थे viceroy, तो लिलिंथगो थे। फिर वेवल जो है इन्होंने भी पांच साल पूरे करने थे, लेकिन माउंटबेटन को भेजने की वजह से इनको पहले एक साल जाना पड़ा, तो हमने देखा फोर्टी सेवन तक ही रह पाए, उसके बाद माउंटबेटन आया लास्ट viceroy. तो आप यहां पे अगर नोटिस करेंगे बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, लगभग सबका टेन्योर पांच पांच साल का ही है, चाहे वो मिंटो है, चाहे वो चेम्सफोर्ड है, रेडिंग है, इरविन है, विलिंगडन है। So this is how you look at it. तो आपने अगर एक बार भी इस क्रोनोलॉजी को दिमाग में रख लिया है, so I don't think it's gonna be a big trouble for you. मैं यहाँ पे आपको इस तरह से दिखा देता हूं, I am going off the screen, ये आप देख सकते हैं कितना क्लियरली आपको ये सारी चीजें समझ आ गई हैं। तो आप एक दो बार एक पेपर लीजिए, उस पर लिखकर देखिए ना, आई कैन श्योर यू कि आपको एक परसेंट भी इसमें डाउट नहीं बचेगा, हर चीज हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगी। इन पांच मिनट में हमने ये जो ट्रिक की है, निमोनिक बोल दो इसको, कुछ भी बोल दो, आई एम श्योर ये आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रहने वाली है। एनीवेज, uh, एक सवाल है आपके लिए जो आप कमेंट करके बताएंगे, दांडी मार्च जब हुई उस समय viceroy भारत का कौन था? दांडी मार्च पता है ना, गांधी जी की दांडी मार्च, साबरमती से दांडी। तो कमेंट करके आप मुझे बताएंगे और मैं बता दूं, that's me Akash Randev, in case you don't know me, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक ढूंढ सकते हैं और आप मुझे फॉलो जरूर कर लें Unacademy के platform पे। और हर रोज तीन बजे मैं आता हूं लाइव लेकर एक बहुत स्पेशल सेशन जिससे आपकी जीके और बढ़िया होती है। It's a live session on Unacademy platform. और the good news is, in case you are preparing for any defence examination for that matter, it can be CDS, CAPF, AFCAT, तो आप UDM10 कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं और इस कोड से आपको मिलता है ना सिर्फ टेन बल्कि twenty percent discount on all our subscription, चाहे वो सिक्स मंथ्स की है, थ्री मंथ्स की है, ट्वेल्व मंथ्स या इवन ट्वेंटी फोर मंथ्स की है।
आप इन Subscriptions को ले सकते हैं using the code UDM10। Session अगर अच्छा लगा है, do join our app as well, Defence Mentors के नाम से हमारी ऐप है। Do subscribe to the channel Unacademy Defence Mentors. Session को मैक्सिमम शेयर और लाइक जरूर कर दीजिएगा, so that we are motivated to bring more amazing sessions like you. Comment करके बताइएगा कि आपको और किस टॉपिक पे ट्रिक चाहिए, निमोनिक चाहिए। I surely bring it for you. That's me Akash Randev signing off. Have a great day, happy learning, जय हिंद।